मैंगो सीज़न चल रहा है और mango ice cream नहीं बनाया तो क्या बनाया? तो आज हम बनाएँगे mango ice cream. तो उसके लिए हमें चाहिए फ्रेश क्रीम और उसको बीटर से अच्छे से फैट लेना है और उसके अंदर डालना है थोड़ा सा कंडेंस मिल्क और दो चम्मच शुगर। आप ओनली कंडेंस मिल्क भी यूज़ कर सकते हो, मैंने लेकिन इसके अंदर दो चम्मच शुगर डाला है। और अब डालना है हाफ़ कप मैंगो पल्प और उसको मिक्स करना है। एकदम प्रॉपर मिक्स नहीं करेंगे, थोड़ा सा ही करेंगे। और फिर हाफ़ कप कटा हुआ मैंगो और उसको भी थोड़ा सा ही मिक्स करेंगे। अब लेंगे एक कंटेनर और ये मिक्सचर को उसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे और ऊपर से डालना है कटा हुआ मैंगो गार्निशिंग के लिए। और एक पॉलीथीन रैप लेके उसको अच्छे से रैप कर देना है और ओवरनाइट फ्रीजर में फ्रीज होने के लिए रख देना है। और ये हमारा mango ice cream बन के रेडी हो चुका है। तो लग रहा है ना एकदम मार्केट जैसा आइसक्रीम, देखने में तो बढ़िया है ही और टेस्ट भी उसका बहुत ही मस्त है। तो एक बार तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। ओके, तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। Okay bye. मेरे रुद्र को पंजाबी सब्जियाँ बहुत पसंद है, लेकिन हम तो पंजाबी है नहीं, हम हैं गुजराती, तो ठीक है कोई बात नहीं, तो भी हम बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने kaju curry मिक्स का यूज़ किया है, इससे भी बहुत ही ईजी हो जाता है ये सब्ज़ी बनाना। तो एक बोल के अंदर मिल्क लिया है मैंने, एक बोल भर के, और उसके अंदर ये मसाला डाल के उसको अच्छे से मिला लिया। और एक पैन ले लिया, उसके अंदर डाला बटर, थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डालेंगे क्योंकि बटर जल नहीं जाए। और उसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा गार्लिक, प्याज, काजू, घर पे बनाया हुआ पनीर, टमाटर, हल्दी, नमक और थोड़ी सी मिर्च, और उसको मिक्स कर देंगे और उसको ढक के पाँच मिनट पका लेंगे। और तब तक टमाटर सॉफ्ट हो जाएँगे पाँच मिनट में, तो उसको अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे और उसके अंदर ये जो मिक्सचर हमने बनाया था वो डाल देंगे और उसको फिर से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट के लिए और ढक के रख देंगे। और ये उस पाँच मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। और देखो ये अच्छे से बटर और ये जो ऑयल था वो बाहर आ गया है, छूट गया है। और बस ऊपर से गार्निश करना है क्रीम और धनिए से। तो हमारी ये सब्ज़ी रेडी है टेन मिनट्स में। Okay bye.